जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज का जो हमारा video है ना यार बहुत ही खास है। तो चलो यार आज के इस video से हम जो समझेंगे वह आप इजीली देख पाएंगे। यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, class 10th, ठीक है, और class 10th के साथ ही साथ यहाँ पर लिखा हुआ है NCERT solution. और इसके बाद है चैप्टर नेम हमारा क्या है, धातु एवं अधातु, समझें। और अगर इंग्लिश में बात करें तो metals and non metals, okay. और आज हमारा यह अध्याय समाप्त हो जाएगा और साथ ही आपको नोट्स मिलेगा। अब हम आपको समझाते हैं कि गाइस हमारा जो यह video है class 10th के लिए है और NCERT solution है, और हमारा जो चैप्टर का नाम है धातु एवं अधातु, वही आज हम बात करेंगे। और आज के इस video में हमारा जो चैप्टर है ना यार समाप्त हो जाएगी, ठीक है। तो video को करते हैं स्टार्ट। अगर बाय the way अगर आप video में नहीं लिख पाते हैं जो मैं आपको शेयर करूंगा, तो आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप वहां से लिख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम समझते हैं कि धातु एवं अधातु किस खेत की मूली है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने लिख क्या रखा है, आप इजीली समझेंगे। और हाँ गाइज, अगर मैं इस video में जो भी आपको शेयर करूंगा, अगर आपको ज़रा सा भी समझ ना आएगी ना, तो आप video के नीचे कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। और हाँ साथ ही समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, समझें। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं धातु, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है, धातु। और अब समझते हैं कि आखिर यह धातु होता क्या है। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो धातु का जो परिभाषा है ना, आप इजीली समझ पाएंगे। धातु का जो परिभाषा है कि धातु जो हमारा होता है ना, चमकीला होता है। जी हाँ साथी, हमारा धातु चमकीला होता है और पीटने पर फैलता है, और एक सिरा गर्म करे ना तो दूसरा सिरा भी गर्म हो जाता है। और साथ ही यह तन्य होता है, तन्य यानी तार की जैसा वह हो जाता है, और उसमें विद्युत धारा भी प्रवाहित होती है, यानी विद्युत धारा भी वहाँ पर आर पार होती है। तो साथ ही कहने का मतलब यह है, ध्यान दीजिएगा, अभी मैं समझा रहा हूँ धातु, आगे मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा, जब भी धातु आएगा तो आपको ही समझना है। तो धातु हमारा चमकीला होता है। चमकीला कहने का मतलब वह चमकता है। जी हाँ, आपने किन किन चीज़ों को चमकते हुए देखे हैं? क्या आपने लकड़ी को चमकते हुए देखा है? नहीं ना। जी हाँ, आपने सोना नाम सुना ही होगा दोस्त। तो सोना हमारा चमकीला होता है, चांदी, तांबा, पीतल, कांसा, जस्ता, लोहा और इस्पात। तो ये सब हमारे चमकीले होती हैं, और इनको अगर हम पीटेंगे ना हथौड़े से तो ये क्या हो जाएंगे, फैल जाएंगे। और साथ ही साथ अगर इनको गर्म करेंगे ना किसी आग पास ले जाकर के इसको अगर गर्म करेंगे तो एक जगह गर्म ना होकर के दूसरी जगह भी गर्म हो जाता है। अगर लाइक बात करें तो जैसे आपने रोटी को पकाया है, जैसे ही आप रोटी पकाते हैं तो आपका जो धरने वाली जो तवा होता है वह क्या गर्म हो जाती है? जी हाँ, गर्म हो जाती है। तो वह यार वह गर्म हो जाती है तो वो धातु का ही बना होता है हमारा जो रोटी पकता है वो तवा, ठीक है। और अगर यहाँ पर तन्य होता है, तन्य यानी तार की जैसा यहाँ पर हम धातु को बना सकते हैं, यानी अब आगे भी इसका गुणधर्म समझेंगे तो आपको घबरानी बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें विद्युत धारा भी प्रवाहित होती है, यानी हमारा जो धातु होता है ना उसमें हम बल्ब बार सकते हैं। जी हाँ गाइस, धातु हमारा जो है हम उसे से बल्ब बार सकते हैं, यानी विद्युत धारा उसमें प्रवाहित होती है। यहाँ पर अगर आप समझेंगे विद्युत धारा हमारा जो धातु होता है प्रवाहित होता है, तो जैसे आपने लकड़ी देखा है, जी हाँ गाइस, लकड़ी में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, बट कुछ कुछ लकड़ियों में जो कि जो भीजा होता है, जो वहाँ पर कह सकते हैं जो फूला हुआ होता है, तो यानी उसमें ही हमारा कभी काल विद्युत धारा प्रवाहित होती है। लेकिन यहाँ पर बात आती है धातु और अधातु। तो सबसे पहले मैं तो धातु समझ लिया हूँ, और चलिए समझते हैं आखिर यह अधातु है क्या। ओके, तो धातु के आप यहाँ पर इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोके और आप लिखने का प्रयास कीजिए। ओके, तो चलिए अब हम समझते हैं आखिर यह अधातु है क्या। तो साथ ही अगर आप देखेंगे अधातु यहाँ पर मैंने लिख रखा है, और यार यहाँ पर जो हमारी है ना चल पार नहीं है, अच्छा से चल नहीं पा रही है टेक्निकल। तो गाइस यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि चमकीली नहीं है, पिटने पर नहीं फैलता है, एक सिरा गर्म करें तो दूसरा सिरा गर्म नहीं होता है, और यह तन्य नहीं होता है और विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होता है। जी हाँ, अगर आप धातु समझ गए तो अधातु कुछ भी नहीं है। जी हाँ साथी, अगर आप धातु समझ गए ना तो अधातु कुछ भी नहीं है, बस उसका ही उल्टा है। आप समझ सकते हैं कि अधातु जो होता है ना यार चमकीला नहीं होता है, चमक उसमें नहीं होती है। अगर आप कितना भी पीट लीजिए वो फैलेगा नहीं, और एक सिरा गर्म कीजिएगा तो दूसरा सिरा गर्म नहीं होगा, यानी गर्म नहीं होगा। और हाँ गाइज, यह तन्य नहीं होता है, जो तार की तरह इसको हम नहीं बना सकते हैं, और इसमें विद्युत धारा ना पार नहीं हो सकता है। विद्युत धारा यानी बिजली हमारा जो होता है ना यार घरों में, उसको हम पार नहीं कर सकते हैं अधातु के सहारे। ओके, तो अगर आप इसको एग्जाम्पल से समझेंगे तो बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे, तो जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कार्बन, और इसके बाद है कोयला, और इसके बाद है लकड़ी इत्यादि। जी गाइस, ये सब क्या है आपके अधातु के उदाहरण हैं, तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो बढ़ते हैं आगे की ओर और समझते हैं आगे की बातें।
यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो धातु के भौतिक गुणधर्म। जी हाँ साथी, अब हम समझते हैं कि धातु वास्तव में किस किस तरह का गुणधर्म वह प्रदर्शित करता है, वह किस किस तरह का होता है। तो मैं आपको जो यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ बहुत ही आसानी से शेयर करूँगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है कि धातु यहाँ पर, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं, जरा सा इसको हम देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि चमक धातु की सतह क्या होती है, चमकदार होती है। जी हाँ गाइज, हमारा जो धातु होता है ना यार चमकदार होता है। जैसे अगर बात करें सोना और चांदी, यह हमारा क्या होता है, चमकदार होता है। और हालांकि मैं ज़्यादा फास्ट बोलूँगा जिससे हमारा चैप्टर जल्द ही ख़त्म हो सके। और इसके बाद है आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है और आप देखिएगा। तो यहाँ पर है कि कठोरता, यानी सामान्यतः हमारे धातु क्या होते हैं, कठोर होते हैं। हमारा जो धातु होते हैं ना सामान्यतः क्या होते हैं, कठोर होते हैं, जैसे लोहा, तांबा आदि। लेकिन लिथियम, सोडियम तथा पोटेशियम हमारे मुलायम होते हैं। जी हाँ गाइज, हमारा लिथियम, सोडियम और पोटेशियम ये हमारे धातु ही हैं, लेकिन यह क्या होते हैं, मुलायम होते हैं। ओके, तो यहाँ पर यह अपवाद है, आपको ख्याल रखनी पड़ेगी। और गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो और भी आगे क्या लिखा हुआ है और इसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है रूप या कह सकते हैं अवस्था, यानी रूप या उसका अवस्था जो होता है ना, धातु को अगर हम कमरे के ताप पर यानी कह सकते हैं 20 से लेकर के 40 डिग्री सेल्सियस आपके कमरे के ताप होती है, तो वहाँ पर अगर इसको गर्म करें या कुछ भी करें तो वो आपको ठोस होते हैं। जी हाँ गाइस, आपको ख्याल रखनी है कि हमारे कमरे के ताप पर ये आपको धातु जो होते हैं ना, ये आपको क्या होते हैं, ठोस होते हैं। जी हाँ, आपको ठोस पता है, ठोस यानी कठोर, ठीक है। तो हालांकि मैं ज़्यादा ठोस के बारे में बात नहीं करूंगा क्योंकि आप कुछ ना कुछ तो जानते ही होंगे, ठीक है। तो साथ ही अगर आप आगे देखेंगे तो और इसको साइज बड़ा नहीं करके और आप लिखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो और भी बात है कि केवल, जी हाँ गाइस, यहाँ पर अपवाद भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो लिखा क्या हुआ है कि केवल मरकरी, मरकरी यानी कह सकते हैं पारा। जी हमारा जो पारा होता है ना, यह आपको द्रव्य अवस्था में होता है। जी हाँ, हमारा जो धातु होता है केवल पारा ही ऐसा है धातु है जो कि क्या होता है, द्रव्य अवस्था में होता है। द्रव अवस्था कहने का मतलब जो यार पानी की तरह बहता हो ना, वो आपको द्रव अवस्था होता है। क्या मेरी आवाज़ आपको बहुत ही आसानी से सुनाई पड़ रही है? जी गाइस, हमारा जो मरकरी यानी पारा जो होता है ना यार, यह क्या होता है, द्रव अवस्था में होता है, ठीक है।
तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। और इसके बाद आता है अघातवर्धनीयता। जी हाँ गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यह क्या है, भौतिक गुणधर्म है। इसको और भी हम आगे की ओर चलते हैं तो यहाँ पर देखेंगे तो अघातवर्धनीयता यहाँ पर देख सकते हैं, आप बिल्कुल समझ सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है, अघातवर्धीयता, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर देखेंगे तो धातु को पीटकर पतली चादरों में परिवर्तित यानी कह सकते हैं बदला जा सकता है, उसी को हम इस गुणधर्म को ही बोलते हैं अघातवर्धीयता। जी हाँ गाइज, हम अघातवर्धीयता किसको कहेंगे कि कोई भी धातु है जिसको हम पीटकर चादर में बदल सके, जो हमारे ओढ़ने वाले जो चादर होते हैं ना, जो जो कपड़े के होते हैं, उस तरह हम बना सकते हैं। तो जैसे आप समझेंगे तो लोहे की चादरें आपने सुना ही होगा, ओके। तो यह आपका गुणधर्म होता है धातु का। तो अगला जो गुणधर्म आता है धातु का वो होता है आपको तन्यता, यानी धातु जो होते हैं ना वे तन्यता होते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। यानी आप देखिएगा, देखिए कि लिखा हुआ है कि धातु को पतली तार के रूप में बनाया जा सकता है और इसी गुणधर्म को हम बोलते हैं तन्यता। जी हाँ साथ ही तन्यता हम किसको कहेंगे कि कोई भी धातु है उसको हम तार बना सकते हैं ना, तो यही गुणधर्म आपको क्या कहलाता है, तन्यता कहलाता है। ओके, तो यहाँ पर मैं जो बात कर रहा हूँ ना यार, धातु की बात कर रहा हूँ, भौतिक गुणधर्म, ठीक है। अभी अधातु की बाकी है, आप घबराइए मत, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो और भी बातें हैं जो कि आप समझ पाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है विद्युत एवं ऊष्मा, विद्युत यानी बिजली एवं ऊष्मा यानी गर्मी की यह क्या होते हैं, यह चालक होते हैं। यानी हमारे विद्युत एवं ऊष्मा की यह क्या होते हैं, चालक होते हैं। सामान्य विद्युत एवं ऊष्मा के क्या होते हैं, यह चालक होते हैं, जैसे चांदी, तांबा। लेकिन सीसा और पारा ऊष्मा के कुचालक होते हैं। जी हाँ गाइस, हमारे विद्युत एवं ऊष्मा का ना चालक होते हैं सभी धातु, लेकिन कुछ धातु इसमें क्या होते हैं कि यहाँ पर कुचालक होते हैं, उसमें ऊष्मा एवं विद्युत अच्छा से प्रवाहित नहीं हो पाती है। तो हमारे कौन-कौन से अपवाद है, तो यह है आपके सीसा और कह सकते हैं पारा। यह क्या है, तो यह आपका अपवाद है। ओके, तो चलो यार समझते हैं आगे की बातें। और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है घनत्व, यानी धातु जो हमारा होता है ना सामान्यतः घनत्व यानी आप समझिए घनत्व यानी मजबूती। क्या मजबूती और गलनांक। गलनांक कहने का मतलब समझ रहे हैं, गलनांक कहने का मतलब गलना। ये जो हमारे धातु होते हैं ना ये जल्दी गलते नहीं है, यानी गलनांक इनका क्या होता है, अधिक होता है। लेकिन सोडियम और पोटेशियम का घनत्व क्या होता है, बहुत ही कम होता है। जी हाँ गाइस, हमारा जो सोडियम होते हैं और पोटेशियम होते हैं ना, इनका घनत्व कम होता है। क्या मेरी आवाज़ बहुत ही आसानी से सुनाई पड़ रही है?
यहाँ पर आपको यही समझनी है। ओके, तो ज़रा सा मैं फैन को बंद करता हूँ और मैं आपको और भी बात बहुत ही आसानी से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर आप यहाँ तक की बात क्या आपको आई कि नहीं आई? तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। और इसके बाद हमारा जो अगला गुणधर्म है वह है ध्वनिक। जी हाँ गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं ध्वनिक। ओहो, यहाँ पर अगला जो गुणधर्म क्या है, ध्वनिक है। तो ध्वनिक है तो गाइस यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो हमारा जो धातु होता है ना, धातु जो होता है हमारा, अगर हम किसी चीज़ से अगर टकराते हैं धातु को तो वो हमारा आवाज़ उत्पन्न करता है। जैसे अगर आप समझेंगे तो मैंने यहाँ पर लिख क्या रखा है कि धातु कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करता है। जी हाँ गाइस, हमारा जो धातु होता है ना, किसी सतह से टकरा गया तो वह आपको आवाज़ उत्पन्न करता है। ओके, और इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा जो साइकिल अगोरा होता है उसमें घंटी को अगर आप जैसे ही आप दबाते हैं तो आपको आवाज़ वहाँ पर उत्पन्न होती है। तो इस तरह से आप बिल्कुल इजीली आप समझ पाएंगे, ठीक है। तो अगला आता है, आप यहाँ पर देखेंगे तो अगला जो हमारा आता है वह है ऑक्साइड। यानी आप बात करें कि धात्विक ऑक्साइड जो हमारे होते हैं ना, वे क्या होते हैं, क्षारक प्रवृत्ति की होती है। यानी हमारा जो धातु के साथ ऑक्साइड यानी धातु के साथ ऑक्सीजन मिला होता है तो वो हमारा क्या होती है, क्षारक प्रवृत्ति की होती है। जी हाँ गाइस, ये बात आपको ख्याल रखनी है। ओके, तो यहाँ तक की बात हमारा क्या था, धातु से रिलेटेड बातें थी। ओके, तो चलिए अब हम समझते हैं अधातु के गुणधर्म। ओके, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने अधातु की गुणधर्म यहाँ पर बहुत ही आसानी से लिख रखा है। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख क्या रखा है, तो अधातु के भौतिक गुणधर्म कि आखिर वास्तव में अधातु किस तरह से होती हैं और किस तरह से हम पहचान सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं अधातु की जो हमारी चमक होती है ना, वह क्या होती है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अधातु की सतह चमकदार नहीं होती है। जी हाँ साथी, हमारा जो अधातु होता है ना वह चमकदार नहीं होता है। जैसे अगर आप बात करें तो कार्बन या कह सकते हैं कोयला, आप इजीली समझ पाएंगे हमारा जो कोयला होता है ना ये आपको चमकदार नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर आयोडीन की सतह क्या होती है, चमकदार होती है। हमारा अधातु जो आयोडीन होता है ना ये हमारा चमकदार होता है। तो ये आपको अपवाद है, ख्याल रखनी पड़ेगी। ओके, तो यहाँ पर अगला जो बात आता है वह है कठोरता। क्या है, कठोरता। तो हमारा जो धातु होता है ना कठोर नहीं होते हैं, हमारा जो अधातु होते हैं वे आपके कठोर नहीं होते हैं। लेकिन जी हाँ गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो अधातु होता है क्या होता है, कठोर नहीं होता है। लेकिन आप एग्जाम्पल देख सकते हैं कोयला क्या होता है, कठोर नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा तो हीरा, जी हाँ गाइस, हमारा जो हीरा होता है ना बहुत ही कठोर अधातु है। जी हाँ, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे कठोर अधातु का नाम बताइए तो आपको यहाँ पर ख्याल रखना है हीरा। हीरा दुनिया का सबसे कठोर यहाँ पर धातु यानी अधातु है। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर आप इजीली समझ पाएंगे। और इसके बाद अगला जो आता है रूप या अवस्था, यानी हमारा जो अधातु होता है उसका रूप या अवस्था कैसा होता है। तो हमारा अधातु जो होता है कमरे के ताप पर, यानी आप जिस अभी अवस्था में हैं वही अवस्था में कमरे के ताप पर यह क्या होता है, ठोस होता है, गैसीय अवस्था में यह होते हैं। हमारा जो अधातु होते हैं ना, वे कमरे के ताप पर क्या होते हैं, ठोस होते हैं, गैसीय होते हैं, आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगला जो है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ कि केवल ब्रोमीन छोड़कर, जी गाइस हमारा जो ब्रोमीन अधातु होता है ना वह क्या होता है, द्रव अवस्था में होता है, यानी वह बहने पानी की तरह होता है हमारा ब्रोमीन। और ब्रोमीन क्या है, तो हमारा अधातु है। लेकिन यहाँ पर सभी अधातु क्या होते हैं, सामान्यतः ठोस होते हैं और गैसीय होते हैं। ठीक है, तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आपको आ गई होगी। ठीक है, और इसके बाद अगला आता है, आप देख सकते हैं आघातवर्धीयता। आघातवर्ध यहाँ पर देखिएगा तो लिखा क्या हुआ है, आघातवर्धीयता लिखा हुआ है कि अधातु क्या होते हैं, आघातवर्धनीयता हो नहीं है। जी हाँ गाइज, अधातु को हम पीट कर नहीं फैला सकते हैं। जी हाँ गाइज, अधातु को हम पीट कर नहीं फैला सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर आता है तन्यता। जी हाँ गाइज, तन्यता। अब अधातु को हम क्या कर सकते हैं कि पतली तार के रूप में नहीं बना सकते हैं। हमारा जो अधातु होते हैं ना उनको हम तार नहीं बना सकते हैं। ठीक है, बस उस धातु के उल्टा ही सिर्फ है, आपको यहाँ पर ख्याल रखनी है। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आगे क्या है। और इसके बाद आता है विद्युत एवं ऊष्मा के चालक। हमारे जो अधातु होते हैं आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है कि विद्युत एवं ऊष्मा के कुचालक होते हैं। जी हाँ, हमारा जो अधातु होते हैं ना ऊष्मा एवं विद्युत के क्या होते हैं, चालक नहीं होते हैं, यानी कुचालक होते हैं। लेकिन जी हाँ गाइस, लेकिन आपको यहाँ पर याद रखना है हमारा जो ग्रेफाइट जो हमारा अधातु है ना विद्युत का सुचालक होता है, यानी हमारा जो जो पेंसिल जो होता है उनमें आपको दिखने को मिलेगा ग्रेफाइट। तो इनमें क्या होता है, विद्युत प्रवाहित होती है, तो आपको डरनी नहीं है। जी गाइस, आपको जो हमारा जो पेंसिल होता है उसमें हमारा बिजली प्रवाहित होती है, तो आपको झटका वहाँ पर लग सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर यह भी बात है बहुत ही आसानी से समझ पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर आता है घनत्व। जी गाइस, हमारा जो अधातु का जो घनत्व होता है ना, यहाँ पर देख सकते हैं सामान्य हमारा जो अधातु का जो घनत्व और गलनांक क्या होता है, कम होता है। ठीक है, तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे। और इसके बाद है ध्वनिक।
इसके बाद क्या है, ध्वनिक। हमारा जो अधातु होता है ना, कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न नहीं करता है, ठीक है। तो बहुत ही आसान है अगर आप समझेंगे तो, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद देख सकते हैं, तो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिख दिया है और इसको ज़रा सा हम कोष्ट में करते हैं। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ऑक्साइड, यानी यहाँ पर देख सकते हैं कि अधात्विक ऑक्साइड, यानी अधातु के साथ ऑक्सीजन जब मिलता है तो यह हमारा क्या होता है, तो यह हमारा क्या होता है, अम्लीय प्रवृत्ति की होती है, ठीक है। तो जैसे बात करें तो CO2 हमारा क्या है, अम्लीय प्रवृत्ति की होती है। ओके, तो गाइस यहाँ पर यह भी बात बहुत ही आसानी से आ गई होगी, ठीक है। अब हम समझते हैं यहाँ पर धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। तो देखिए यहाँ पर धातुओं के रासायनिक गुणधर्म, इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहले धातुओं की वायु के साथ अभिक्रिया। मैं अभी धातु की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा तो लिखा हुआ है कि धातु ऑक्सीजन। जी हाँ गाइस, मैं ऑक्सीजन क्यों कहा, क्योंकि हमारा जो वायु होता है, वायु का मतलब हम ऑक्सीजन क्यों कहें, तो हमारा जो सबसे महत्वपूर्ण हमारा क्या होता है, ऑक्सीजन ही होता है, जो कि आप इजीली समझ सकते हैं। तो धातु जैसे ही ऑक्सीजन के साथ मिलती है यानी अभिक्रिया करती है तो आपको धातु ऑक्साइड बनाती है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही बात आसानी से ख्याल रखनी है कि हमारा जो धातु होता है ना, ऑक्सीजन के साथ मिलकर धातु ऑक्साइड बनाता है, आपको यह बात ख्याल रखनी है, ठीक है। तो एग्जाम्पल से आप देख सकते हैं धातु प्लस ऑक्सीजन यानी धातु ऑक्साइड, यानी धातु अगर बात करें तो हमारा क्या है, कॉपर क्या है, धातु है, और ऑक्सीजन जैसे यहाँ पर मिलते हैं तो आपको क्या बनाते हैं, कॉपर ऑक्साइड, यानी कह सकते हैं धातु ऑक्साइड, ठीक है। तो यह था क्या, धातु के गुणधर्म रासायनिक, ठीक है। तो चलो यार आगे समझते हैं आगे क्या है। तो यहाँ पर आगे लिखा गया हुआ है, आप देखिएगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि धातुएं ऑक्सीजन के साथ अलग-अलग तरह के अभिक्रिया करती हैं। जी हाँ, यहाँ पर यह बात ख्याल रखने कि कोई भी धातु है वायु के साथ वह किस तरह की व्यवहार करते हैं, अब हम चलिए समझते हैं आगे, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि एन ए, एन ए का मतलब क्या होता है, सोडियम, ठीक है। तो सोडियम और के यानी पोटेशियम, तो सोडियम और पोटेशियम यहाँ पर ये सब क्या है, धातु है। तो सोडियम और पोटेशियम वायु में आकस्मिक आग यहाँ पर पकड़ लेते हैं, यानी जैसे ही हमारा सोडियम और पोटेशियम वायु के संपर्क में यहाँ पर आते हैं तो ये क्या कर लेते हैं, आग यहाँ पर पकड़ लेते हैं, जिसे रोकने के लिए हमें क्या किया जाता है, केरोसिन तेल में डुबोकर रखा जाता है। जी हाँ साथ ही हमारा जो धातु होता है ना, तो साथ ही अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने क्या कहा कि सोडियम और पोटेशियम यानी के इसका संकेत है। तो वायु के संपर्क में जैसे ये आते हैं ये जल्द ही क्या कर लेते हैं, आग पकड़ लेते हैं। इसलिए इसे क्या किया जाता है, केरोसिन के तेल में डुबोकर रखा जाता है, क्योंकि केरोसिन के तेल में हमारा ऑक्सीजन नहीं होता है। ठीक है, तो बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे। और आगे समझते हैं आगे आखिर है क्या। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो आगे यहाँ पर बहुत ही आसानी से समझिएगा। तो लिखा हुआ है कि एम जी, एम जी यानी क्या हो जाएगा, मैग्नीशियम, एम जी यानी मैग्नीशियम, और एल्युमिनियम यानी आप समझ सकते हैं ए एल का मतलब एल्युमिनियम, और जेड एन का मतलब क्या होता है जिंक, और पी बी का मतलब क्या होता है जे का कह सकते हैं लेड यानी सीसा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि M G A L Z N P B ये सभी वायु के साथ धीरे धीरे मिलते हैं यानी अभिक्रिया करते हैं। ओके, और इन धातुओं पर ऑक्साइड की परत चढ़ जाती है, तो यह बात आपको ख्याल रखनी है। ओके, तो अगला जो पॉइंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, देखिए। तो यहाँ पर एफ ई, एफ ई का मतलब क्या होता है, लोहा। जी हाँ, लोहा। तो ये क्या होता है ना यार, वायु में जैसे ही हमारा क्या होती है कि वायु में गर्म करने पर कोई अभिक्रिया नहीं करता, लेकिन लौह चूर्ण करने पर यह तेजी से जलने लगता है। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो लोहा है ना, वायु में जैसे ही गर्म करते हैं तो उसमें कुछ अभिक्रिया नहीं होता है, लेकिन लौह के चूर्ण यानी लौह के छोटे छोटे टुकड़े को गर्म करते हैं तो वह तेजी से क्या करने लगते हैं, जलने लगते हैं। ओके, समझ आई। तो गाइस यहाँ पर अगला जो पॉइंट है आप देख सकते हैं, मैंने लिख क्या रखा है, आप देखिएगा। तो यहाँ पर है कॉपर, सी यू का मतलब कॉपर। तो कॉपर वायु के उपस्थिति में काले रंग की इस पर परत चढ़ जाती है। हमारा जो कॉपर होता है अगर वो जैसे ही वायु के संपर्क में आती है ना, उस पर काले रंग की परत चढ़ जाती है। ओके, तो यहाँ पर आप अगला जो पॉइंट है आप देखकर ही समझ पाएंगे, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है ए जी, ए जी यानी कह सकते हैं चांदी, ए यू यानी सोना। ये क्या करते हैं कि वायु के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, ये मतलब वायु के संपर्क में कुछ करते ही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से लिखिए। ओके, अगला जो बात आता है वो आता है उभयधर्मी ऑक्साइड। जी हाँ गाइस, अगला जो बात आता है उभयधर्मी ऑक्साइड। आखिर यह उभयधर्मी ऑक्साइड होती क्या है? तो मैं आपको जो यहाँ पर समझा रहा हूँ ना यार, बहुत ही आसानी से समझा रहा हूँ, आप समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा एम जी ओ यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड यानी कॉपर ऑक्साइड यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर उभयधर्मी ऑक्साइड समझनी है, तो यहाँ पर परिभाषा क्या है तो आप समझिए। यहाँ पर परिभाषा लिखा हुआ है, जरा से इसको मैं ब्रैकेट में कर रहा हूँ, वो नहीं हो पा रही यार, क्या हो गई।
तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो परिभाषा को मैं ब्रैकेट में कर लिया है और लिखा क्या हुआ है कि वे धातु ऑक्साइड, जी गाइस, वे धातु ऑक्साइड जो अम्ल तथा क्षारक दोनों से अभिक्रिया करके उत्पाद में जल तथा लवण बनाते हैं। कहने का मतलब ये कि वे धातु ऑक्साइड, अब बात आती है धातु ऑक्साइड, तो क्या धातु के साथ यानी धातु के साथ अगर ऑक्सीजन जुड़ेंगे तो वे आपको कहलाएंगे धातु ऑक्साइड। तो यहाँ पर जैसे एम जी, एम जी क्या है धातु, और एम जी के साथ जुड़ा क्या है ओ यानी ऑक्सीजन, तो ये आपको क्या है, ये आपको ऑक्साइड हो गया धातु, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि वे धातु ऑक्साइड जो अम्ल और क्षारक, अम्ल क्षारक समझ रहे हैं ना, जो खट्टा हो और क्षारक यानी जो कड़वा हो, तो गाइस वे धातु ऑक्साइड जो अम्ल क्षारक दोनों से मिलकर यानी अभिक्रिया करके उत्पाद यानी आगे जो बनने वाले पदार्थ में जल अथवा लवण बनाते हैं, तो वही तो आपका होता है क्या, उभयधर्मी ऑक्साइड, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए आप समझ सकते हैं, मैंने यहाँ पर बहुत ही आसानी से लिख रखा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिख क्या रखा है A L two O three, यानी यहाँ पर मैंने सबको सब संतुलित कर दिया है, तो आपको संतुलित करना आना चाहिए, तो आपको ये नंबर देखकर घबरानी नहीं है। ए एल यानी एल्युमिनियम और यहाँ पर ओ जुटा हुआ है यानी एल्युमिनियम ऑक्साइड है, और इसमें जैसे ही यहाँ पर जुड़ता है प्लस यहाँ पर है और इसके बाद है एच सी एल, यानी एच सी एल क्या है तो अम्ल है। तो ये दोनों आपस में जैसे ही जुड़ते हैं तो आपका क्या प्राप्त होते हैं A L C L three, two L three. यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने संतुलित कर दिया तो आपको घबरानी यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर ये क्या है तो यहाँ पर ये आपको क्या है, ये आपको लवण है, और एच टू क्या है यहाँ पर जल है। तो मैंने आपने यहाँ पर अभी भी देखा कि जैसे ही मैं यहाँ पर, जैसे यहाँ पर मैं क्या किया कि धातु ऑक्साइड को जैसे ही हम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में जैसे यहाँ पर अभिक्रिया कराएं यानी जैसे ही मिलाए तो यहाँ पर प्राप्त क्या हुआ लवण और यहाँ पर प्राप्त हुआ जल। तो यह क्या है तो यह आपका उभयधर्मी ऑक्साइड है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने क्षार के साथ जैसे अभिक्रिया किया, जैसे आप समझिए ए एल यानी यह क्या है धातु है, और इसके बाद एन ए ओ एच यानी यह क्या है क्षारक है। जैसे इन दोनों को मिलाएंगे ना तो यहाँ पर क्या प्राप्त होगा नमक, और इसके साथ एच टू ओ यानी क्या प्राप्त होगा जल। तो यह क्या है, यही आपका उभयधर्मी ऑक्साइड है, यानी आप समझ सकते हैं परिभाषा से इजीली, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आगे की बातें में है धातु के रासायनिक गुणधर्म। जी गाइस, धातु के रासायनिक गुणधर्म में जो अगला हमारा दूसरा जो पॉइंट आता है जल के साथ अभिक्रिया, यानी अगर धातु को जल के साथ अगर मिलाएंगे तो वो क्या-क्या चीज़ यहाँ पर उत्पन्न करेगी, क्या करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझेंगे धातु प्लस जल, ओहो धातु प्लस जल जैसे ही इन दोनों को मिलाएंगे तो हमारा क्या बनेगा, धातु ऑक्साइड या कह सकते हैं हाइड्रोक्साइड, यानी कह सकते हैं हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। जी गाइस, धातु प्लस जल जैसे ही आपस में मिलेंगे तो आपका जो प्राप्त होगा धातु ऑक्साइड, या कह सकते हैं आपको जो बनेंगे हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन यहाँ पर बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि धातु ऑक्साइड प्लस जल, धातु ऑक्साइड प्लस जल, यानी ये वाला क्या है, धातु ऑक्साइड है, तो ये वाला धातु ऑक्साइड और जल मिलेंगे तो आपको क्या बनाएंगे, धातु हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ख्याल रखनी होगी, ठीक है, तो आप समझ पाएंगे। तो वीडियो को रोकिए और यहाँ पर लिखने का प्रयास कीजिए। तो एग्जाम्पल में मैंने बहुत ही आसानी से लिख रखा है, आप समझने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है एन ए, एन ए क्या है, धातु है, जी हाँ गाइस धातु है। और इसके बाद है एच टू ओ यानी क्या है, जल। ये दोनों जैसे ही मिलेंगे तो यहाँ पर जो आपका प्राप्त होगा क्या, एन ए ओ एच यानी धातु ऑक्साइड। और इसके बाद है एच टू यानी कह सकते हैं हाइड्रोजन, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एफ ई यानी लोहा, और लोहा का साथ जैसे यहाँ पर एच टू मिलता है तो आपको क्या बनाता है, जी हाँ गाइस इसको कह सकते हैं धातु ऑक्साइड या कह सकते हैं हाइड्रो ऑक्साइड। और प्लस में हमारा क्या होता है यहाँ पर उत्पन्न हाइड्रोजन, यह क्या है, ये तो हमारा यह गैस है, ठीक है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आपको आ गई होगी, ठीक है। तो आगे की बातों को हम समझते हैं, यहाँ पर इजीली देखिएगा और साइज हम इसको बड़ा करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अलग अलग, ओहो, अलग अलग, ओहो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अलग अलग धातु जल को अलग अलग अवस्था में, अवस्था के साथ अभिक्रिया करते हैं। यानी अलग अलग जो धातु हैं वे जल के साथ मिलेंगे तो अलग अलग तरह के यहाँ पर गुण यहाँ पर दर्शाएंगे, अलग अलग रूप यहाँ पर दर्शाएंगे। तो क्या क्या रूप दर्शाएंगे आप यहाँ पर इजीली समझ सकती हैं। तो यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो लिखा हुआ क्या है आप इजीली समझ पाएंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ एन ए यानी सोडियम, के यानी पोटेशियम, और यह क्या करते हैं कि सी ए यानी आप समझ सकते हैं क्या, कैल्शियम। तो ये ठंडे पानी के साथ अभिक्रिया करते हैं। जी हाँ, हमारा जो एन ए सोडियम और के यानी पोटेशियम और सी यानी कैल्शियम, ये हमारे ठंडे पानी के साथ अभिक्रिया करते हैं, गर्म पानी के साथ बिल्कुल नहीं, ना वाष्प के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली समझ पाएंगे। अगला जो पॉइंट है आप देख सकते हैं, अगला जो पॉइंट है आप यहाँ पर देख पाएंगे जरा सा पेन यहाँ पर नहीं चल पा रही है क्योंकि यहाँ पर बिजली कट चुकी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ए एल यानी एल्युमिनियम, और इसके बाद एफ ई यानी लोहा, जेड एन यानी जिंक। ये जल वाष्प के साथ अभिक्रिया करते हैं, जल वाष्प यानी भाप के साथ ये मिलते जुलते हैं, ऐसे ये मिलते जुलते नहीं हैं। ओके, और इसके बाद यहाँ पर है एम जी यानी मैग्नीशियम। मैग्नीशियम हमारे गर्म जल के साथ अभिक्रिया करते हैं, ठीक है। हमारे जो मैग्नीशियम होते हैं ना वे गर्म जल के साथ अभिक्रिया करते हैं, इधर ठंडे और वाष्प के साथ नहीं करते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सी ए यानी कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये अभिक्रिया के दौरान जल की सतह पर आ जाते हैं। जी हाँ गाइज, कैल्शियम और मैग्नीशियम अभिक्रिया के साथ ये क्या जाते हैं, जल की सतह पर आ जाते हैं, क्योंकि उत्पन्न हाइड्रोजन गैस बुलबुले सी ए यानी कैल्शियम और एम जी यानी मैग्नीशियम के सतह पर यहाँ पर चिपक जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे ही अभिक्रिया करते हैं तो इनके साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस के बुलबुले इनके सतह पर चिपक जाते हैं। तो किनके सतह पर, तो सी ए यानी कैल्शियम और मैग्नीशियम के सतह पर। ओके, तो ये भी बात बहुत ही आसानी से आप समझ पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर अगला लिखा क्या हुआ है कि ए यू यानी सोना, ए जी आप समझ सकते हैं, सी यू और एफ ई यानी लेड जल के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं। तो आपको काफ़ी बात को यहाँ पर ख्याल रखनी है, आप इजीली समझ पाएंगे, ठीक है। तो ये सब जो होते हैं ना जल के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं। अगला जो हमारा पॉइंट आता है यहाँ पर आप देख सकते हैं धातुओं के रासायनिक गुणधर्म में अगला जो पॉइंट क्या है, जी हाँ, धातु के अम्ल के साथ अभिक्रिया, यानी हमारा जो धातु है वो अम्ल के साथ अभिक्रिया करेगा यानी मिलेगा तो वह किस किस चीज़ का यहाँ पर उत्पन्न करेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा कि धातु प्लस तनु अम्ल। अब बात आती है कि यह तनु अम्ल होता क्या है, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं परिभाषा को मैंने इजीली लिख रखा है। तो साइज इसको छोटा करते हैं और वीडियो की क्वालिटी को आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि तनु अम्ल, अब यह क्या होता है, तो अगर किसी भी चीज़ पानी का मान लेते हैं विलयन है तो लिखा हुआ परिभाषा क्या लिखा हुआ है कि किसी विलयन में अम्ल की मात्रा कम हो और पानी की मात्रा ज़्यादा हो तो वैसे विलयन को हम क्या कहते हैं, तनु अम्ल कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि धातु जो हमारा होता है वो तनु अम्ल के साथ मिलकर हमारा क्या क्या निर्माण करता है, तो लवण और हाइड्रोजन गैस का यहाँ पर निर्माण करता है। ओके, तो धातु में अगर आप समझेंगे जैसे में तो एफ ई क्या है, तो धातु है, और इसके बाद यहाँ पर एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और यहाँ पर आप समझ सकते हैं। और इसके बाद है आप देख सकते हैं F E C L two यानी यह क्या है, तो ये एक ही तरह का लवण है। और इसके बाद यहाँ पर आता है एच टू यानी हाइड्रोजन गैस। ओके, तो तीसरा हमारा क्या था, तो अम्ल के साथ अभिक्रिया था। ओके, तो आगे क्या है अब समझते हैं।
तो गाइस यहाँ पर अगला जो हमारा पॉइंट आता है धातु के रासायनिक गुणधर्म में अगला पॉइंट आता है कि धातु की अन्य धातु लवणों के साथ अभिक्रिया। तो समझिए यहाँ पर आप आसानी से, तो यहाँ पर धातु लवण क्या है, तो धातु लवण जैसे आप समझ सकते हैं F E C L two यानी आप समझ ही सकते हैं, और इसके बाद C U S O four copper sulphate. तो ये सब क्या है, धातु लवण है, यानी धातु के साथ आपको नमक यहाँ पर मिले हुए हैं। तो जैसे ही हमारा धातु प्लस लवण का विलयन जैसे यहाँ पर मिलेंगे तो आपका जो अगले आने वाले जो उत्पाद होंगे वे क्या होंगे, लवण के यहाँ पर विलयन होंगे और प्लस यहाँ पर क्या उत्पन्न होंगे, धातु। जैसे आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे तो देखिए, तो यहाँ पर आप समझेंगे तो एफ ई, एफ ई क्या है, तो लोहा, यानी इसके बाद है C U S O four यानी कॉपर सल्फेट का क्या है यहाँ पर विलयन है। और जैसे ये दोनों आपस में अभिक्रिया करते हैं यानी आपस में मिलते हैं, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं F E S O four यानी क्या है, ये लवण का विलयन है, और साथ ही प्राप्त क्या हुआ सी यू यानी कॉपर, यानी आप समझ सकते हैं यह क्या है, धातु है। ओके ठीक है, तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। हेलो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगला जो पॉइंट है सक्रियता श्रेणी। अब यह क्या है, तो अब हम सक्रियता श्रेणी को ऐसा समझेंगे कि आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो सक्रियता श्रेणी का जो आपका जो परिभाषा है ना, यहाँ पर आप समझ सकते हैं। सक्रियता श्रेणी का जो परिभाषा है आप देखिएगा तो लिखा क्या है कि वह सारणी जे गाइज वह तालिका जिसमें धातुओं को क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित यानी सजाया जाता हो, जिसे ही हम कहते हैं सक्रियता श्रेणी। तो मैंने ऑलरेडी सक्रियता श्रेणी पर वीडियो बना रखा है, तो अगर आप देखना चाहते हैं तो सक्रियता श्रेणी बाई pappu bhai मारिए और आप देखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर सक्रियता श्रेणी को मैं आसानी से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि अवरोही क्रम में सजाया जाता है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपको दिख रहा है पोटेशियम, यानी इसका संकेत क्या होता है के। हमारा जो पोटेशियम होता है यह क्या है, अधिक क्रियाशील क्या है, यहाँ पर यह धातु है। तो यह अधिक क्रियाशील धातु है तो अवरोही क्रम में हमारा यहाँ पर सजाया गया यानी व्यवस्थित किया गया। तो ऊपर जो यहाँ पर सबसे पहले आएंगे वो क्या आएंगे, मजबूत यहाँ पर आएंगे धातु, और उसके नीचे क्या आएंगे, उससे कमज़ोर यानी ऊपर वाले से कमज़ोर आएंगे, और सोडियम से नीचे वाले कमज़ोर क्या है, कैल्शियम। तो ये सब जो धातु है ये आपको अवरोही क्रम में यहाँ पर सजाया गया यानी व्यवस्थित किया गया। तो चलिए अब हम आपको बारी बारी से उन सभी धातु के नाम दिखाते हैं जो धातु आप इजीली समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो पोटेशियम से जो कमज़ोर क्या है, सोडियम है, और सोडियम से कमज़ोर कैल्शियम है, और कैल्शियम से कमज़ोर मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम से कमज़ोर एल्युमिनियम है और एल्युमिनियम से कमज़ोर लेड यानी पीबी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी सीसा से कमज़ोर क्या है, जिंक यानी जस्ता, और जस्ता से कमज़ोर क्या है, लोहा यानी आयरन, और लोहा से कमज़ोर क्या है तो हाइड्रोजन। क्या है हाइड्रोजन, यह हमारा अधातु होता है, ठीक है। जहाँ पर हाइड्रोजन से कमज़ोर क्या है तो कॉपर, और कॉपर से कमज़ोर क्या है एच जी यानी कह सकते हैं मरकरी या कह सकते हैं पारा, ओके। और पारा से जो हमारा कमज़ोर आता है ये आता है सोना यानी सॉरी चांदी, ठीक है। और चांदी से हमारा कमज़ोर क्या आ जाता है, जी हाँ गाइस ए जी यानी सॉरी ए यू यानी कह सकते हैं गोल्ड, यानी अगर और भी कहें तो सोना। तो हमारा जो सोना है ना सबसे कम क्रियाशील यहाँ पर धातु है, यानी यह सबसे कमज़ोर व्यक्ति है, सबसे कमज़ोर आदमी है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे कमज़ोर धातु का नाम बताइए, यानी जो अधिक से मतलब कम से कम क्रियाशील करता हो तो वो आपका है ए यू यानी सोना, ठीक है। और सबसे अधिक, सबसे अधिक आपका जो धातु होता है ना क्रियाशील करने वाला वो होता है पोटेशियम यानी कह सकते हैं के, ओके। और इसके बीच में आ जाएंगे मध्यम, तो बीच में आपको क्या आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं पी बी, ओहो पी बी, और इसके बाद जेड एन एफ ई, ये सब क्या है, ये सब आपको मध्यम है यानी बीच वाले हैं। तो ये आपको क्या होंगे, ये आपको साधारण ही होंगे, ना ज़्यादा बेसी होंगे ना ज़्यादा कम होंगे, ठीक है। तो ये हमारे सक्रियता श्रेणी में होती है। तो आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी सक्रियता श्रेणी, अगर आप नहीं भी समझे होंगे तो मैं इस पर ऑलरेडी video बना चुका हूँ और आप वहाँ से समझ सकते हैं। पॉइंट वह धातुओं के अधातुओं के साथ अभिक्रिया, यानी कहने का मतलब ये कि जब धातु एवं अधातु को आपस में मिलाएंगे तो वे किस किस चीज़ को यहाँ पर उत्पन्न करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये इस video में क्लियर कर दे रहा हूँ कि धातु और अधातु को जैसे ही आपस में मिलाएंगे ना तो धातु पर आपको प्लस चार्ज हो जाएगा और अधातु पर आपको माइनस यानी घाटा वाली चार्ज यहाँ पर हो जाएगी। तो ये आपको बहुत ही आसानी से आप समझिएगा, इसमें आखिर वही है आप समझिएगा तो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो लिखा क्या हुआ है कि तत्वों को अभिक्रियाशीलता संयोजकता कोश पूर्ण करने की प्रवृत्ति यहाँ पर देख सकते हैं, रूप में समझ सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप सबको पता है अष्टक का नियम, अष्टक का नियम पता है, नहीं पता है तो हम जरा सा यहाँ पर बताने का प्रयास कर रहा हूँ। यहाँ पर संयोजकता कोश, कोश आप समझ सकते हैं, आपने पढ़ा होगा, जो हमारे जो इलेक्ट्रॉन होते हैं क्या एक कक्ष में घूरते हैं, तो उसमें जो कक्ष का नाम होता है उसको हम कोश कहते हैं। तो उसको हम कस, कोश का जो नाम हमारा होता है वो होता है के एल एम एन ओ, ऐसे पी क्यू आर ऐसे होते हैं हमारे, ये सब कोश होते हैं। तो हमारे जो कोश होते हैं जैसे इस तरह के होते हैं और इसके बाद इस तरह के होते हैं और इसके बाद ऐसे ऐसे धीरे धीरे होते हैं, ठीक है। तो हमारा जो पहला कोश होता है उसमें क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, और इसके बाद आठ होते हैं, और इसके बाद आठ होते हैं, और इसके बाद अठारह, बत्तीस इस तरह के होते हैं। तो गाइस अगर इसको समझेंगे तो संयोजकता कोश को पूर्ण करने की प्रवृत्ति के रूप में समझ सकते हैं। तो इसको समझिए ऐसे हमारा जो सोडियम होता है, सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है? तो हमारा जो सोडियम होता है उसका परमाणु संख्या ग्यारह होता है, ठीक है। तो अब इसको ग्यारह होता है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना आता है। गाइस यहाँ पर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे अगर सोडियम का तो क्या होगा, दो आठ और एक होगा। आप समझिए यहाँ पर कि सोडियम का जैसे ही यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे तो आपको कितना होगा, दो और आठ कितना होगा, दस, यानी पहले कक्ष में आपके दो होंगे और दूसरे कक्ष में आठ और तीसरे कक्ष में एक। तो तीसरे कक्ष में एक नहीं होंगे, अभी मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमारा कितना हो जाएगा सोडियम का, तो यहाँ पर दो आठ और एक हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप इजीली समझेंगे, तो मैं आपको अभी आगे समझाऊंगा, तो हालांकि आपको ख्याल रखनी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने आगे लिख क्या रखा है और इसको साइज में और भी छोटा करता हूँ, ठीक है। क्या आपको आसानी से दिख पड़ रही है? यहाँ पर लिखा गया है कि धातु संयोजकता कोश से इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धन आयन बनाती है। यानी कहने का मतलब ये कि आपको मैंने अभी अभी ही बताया था कि पहले कक्ष में कितने लिखाएंगे, तो दो लिखाएंगे और दूसरे में आठ और तीसरे में भी आठ। तो क्या यहाँ पर तीसरे में कितने हैं, तो तीसरे में यहाँ पर एक है, तो एक तो नहीं ना लिखाएगा, यानी एक ये जो धातु है किसी को दे देगा। तो जैसे ये किसी को दे देगा हमारा धातु, तो ये इसका जो हमारा ना, इसका यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि धातु संयोजकता कोश से इलेक्ट्रॉन त्याग कर धन आयन यहाँ पर बनाते हैं। यानी हमारा सोडियम जैसे ही एक को खो देगा वैसे ही उस पर प्लस का चार्ज यहाँ पर आ जाएगा, यानी एन ए पर हमारा क्या आ जाएगा, प्लस का यहाँ पर, यहाँ पर चार्ज, यहाँ पर आयन आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझना है। और इसके बाद अधातु संयोजकता कोश में इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके ऋण आयन बनाते हैं। कहने का मतलब ये है कि हमारा जो क्लोरीन होता है, क्लोरीन क्या होता है, तो हमारा अधातु होता है, और क्लोरीन का परमाणु संख्या कितना होता है, तो हमारा होता है सत्रह। तो इसको हम अगर ऐसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालें तो कितना होगा, दो और आठ और इसके बाद होगा सात। तो इसे हमें अगला जो कोष्टक पूरा करने के लिए हमें इसको कितना चाहिए, एक चाहिए। तो ये जैसे यहाँ पर एक लेगा तो आठ हो जाएगा, तो आठ यहाँ पर हो जाएगा। तो इस पर जो हमारा जो चार्ज आएगा ना, जो आयन आएंगे ना, आपको घाटा वाली आयन आएगी, यानी ऋण आयन हो जाएगी, यानी क्लोरीन पर हमारा क्या हो जाएगा, ऋण आयन यहाँ पर हो जाएगी। ओके, तो यह भी बात बहुत ही आसानी से याद रखनी है, हालांकि ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर लिखा क्या हुआ है आप समझिएगा।
और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऐसे यौगिक जो इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान से द्वारा यहाँ पर बनते हैं। जी गाइस, कहने का मतलब ये है कि ऐसे यौगिक, अब ये यौगिक तो पता होगा ना, जब दो या दो से अधिक तत्व मिलते हैं तो वे आपको यौगिक बनाती हैं, ठीक है। तो आपको यौगिक यहाँ पर ज़्यादा समझनी नहीं है, तो मैंने आपको सिग्नल दे दिया है। तो यहाँ पर समझेंगे कि ऐसे यौगिक जो इलेक्ट्रॉन के आदान यानी आदान यानी आने और प्रदान यानी आने जाने के द्वारा यहाँ पर बनते हैं, उन्हें हम कहते हैं आयनिक यौगिक, ठीक है। तो आयनिक यौगिक आप यहाँ पर समझे या नहीं समझे, कहने का मतलब ये कि धातु एवं अधातु मिलकर के आपको क्या बनाते हैं, तो गाइस यहाँ पर आयनिक यौगिक मिलाते हैं। जैसे आप समझेंगे तो एन ए, एन ए क्या है, तो हमारा एन ए क्या है, तो यहाँ पर धातु है। और इसके बाद प्लस में सी एल, सी एल क्या है, तो हमारा अधातु है। ये दोनों जैसे ही मिलेंगे तो हमारा क्या प्राप्त हो जाएगा, एन ए सी एल यानी नमक। तो यहाँ पर नमक क्या है, यही आयनिक यौगिक है। और एन पर हमारा चार्ज आयन कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं धन आयन, और ऋण आयन को कहते हैं हम यहाँ पर देख सकते हैं माइनस, ठीक है, यानी घाटा वाली आयन। तो यहाँ पर एन ए यानी सोडियम जो होगा ना, वो आपको क्या कर देगा, प्लस इस पर आयन हो जाएगा और क्लोरीन पर हमारा घाटा वाली आयन यहाँ पर हो जाएगी। तो इसको अब हम बारीकी से समझते हैं यहाँ पर अगले पेज पर। तो यहाँ पर आप समझेंगे तो मैं आपको बहुत ही आसानी से अब समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, एन ए सी एल का निर्माण, तो इसको चलिए समझते हैं बहुत ही आसानी से। तो एन ए यानी यह क्या है, सोडियम, इसका हमारा क्या होता है, परमाणु संख्या इसका ग्यारह होता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालेंगे तो कितना होगा, दो आठ और एक। और इसके बाद अगर हम सी एल का निकालें तो कितना होगा, दो आठ और इसके बाद सात। तो हमें सोडियम को कितना चाहिए अष्टक पूरा करने के लिए, यानी बाह्य कक्षम, इसको बाह्य कक्ष पूरा करने के लिए इसको कितना चाहिए, तो हमें चाहिए इसको आ, सात चाहिए। और यहाँ पर क्लोरीन को कितना चाहिए, एक चाहिए। तो आप यहाँ पर देना पसंद करेंगे या सात लेना पसंद करेंगे? तो आपके पास कम है तो आप सात ज़्यादा लेंगे तो कोई देगा नहीं, लेकिन यहाँ पर सात ज़्यादा है तो एक आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो लास्ट वाला जो कोष्टक होता है वह उसमें आठ होनी चाहिए। कितना होनी चाहिए, तो आठ होनी चाहिए। तो हमारा जो एन ए है यानी कह सकते हैं सोडियम जो है उसका ग्यारह होता है, तो हमें चाहिए यहाँ पर आठ। तो यानी अष्टक पूरा करने के लिए हमें सात ज़रूरत है, तो सात ज़रूरत है तो यहाँ पर सात तो कोई हमें देगा नहीं। तो यह धातु क्या करेगा, किसी को दे देगा, तो किसी को दे देगा तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यानी आप समझ सकते हैं हमारा जो क्लोरीन है इसका यहाँ पर अष्टक पूरा हो गया। तो यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो सोडियम और क्लोरीन, सोडियम और क्लोरीन जैसे ही आपस में मिलेंगे तो आपको क्या बनाएंगे? जी हाँ, सोडियम और क्लोरीन आपको जैसे ही आपको मिलेंगे तो आपको क्या बनाएंगे? आपको बनाएंगे नमक। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जैसे ही सोडियम।